नमस्कार, चार बजे की चार बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आज की चार बड़ी खबरों में पहली खबर संसद के शीतकालीन सत्र की है, जहाँ 12 सांसदों को सस्पेंड करने पर विपक्ष हंगामा कर रहा है। वहीं दूसरी बड़ी खबर BJP रैली से जुड़ी है, जिसको लेकर BJP ने बैठक की है। तीसरी बड़ी खबर कोरोना से संबंधित है, जहाँ योगी सरकार ने सख्त निर्देश दिए हैं। और चौथी खबर मायावती ने प्रेस वार्ता की है, उससे संबंधित है। तो नजर डालते हैं बड़ी खबरों पर संसद की खबर से। तो संसद के सोमवार को आरंभ हुए शीतकालीन सत्र के पहले दिन कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस सहित अन्य विपक्षी दलों के 12 सदस्यों को पिछले मानसून सत्र यानी 11 अगस्त को राज्यसभा में हंगामा करने और अशोभनीय आचरण करने पर सस्पेंड किया गया है। बता दें कि इन 12 सांसदों को वर्तमान सत्र की शेष अवधि तक के लिए राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है। उच्च सदन में उपसभापति हरिवंश की अनुपस्थिति में संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कल इस सिलसिले में एक प्रस्ताव रखा, जिसे विपक्षी दलों के हंगामे के बीच सदन ने मंजूरी दे दी। लोकसभा में जारी गतिविधि और गतिरोध को खत्म करने के लिए स्पीकर ओम बिरला ने सदन के फ्लोर लीडर्स की मीटिंग भी बुलाई। आपको बता दें कि आज सुबह भी सदन की कार्रवाई शुरू होते ही दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। दोबारा शुरू होने के बाद लोकसभा की कार्रवाई तीन बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। तो लगातार सदन में गतिरोध जारी है और जिसको लेकर कई सख्त रुख अपनाते हुए नजर आ रहे हैं सभापति ओम बिरला ने बैठक भी बुलाई थी। और आपको बता दें कि इस शीतकालीन सत्र में कम से कम 12 सांसदों को स्थगित कर दिया गया, निरस्त कर दिया गया है। आपको बता दें कि शीतकालीन सत्र के पहले दिन कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस सहित अन्य विपक्षी दलों के 12 सांसदों को मानसून सत्र यानी 11 अगस्त को राज्यसभा में हंगामा करने, अशोभनीय आचरण करने, जिस तरह की तस्वीरें सामने आई थी उसको देखते हुए उन पर कार्रवाई करते हुए उन्हें सस्पेंड किया गया है। 12 सांसदों को वर्तमान सत्र की शेष अवधि यानी कि पूरे कार्यकाल के दौरान बाहर ही रहना पड़ेगा। राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है। उच्च सदन में उपसभापति हरिवंश की अनुपस्थिति में संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कल इस सिलसिले में एक प्रस्ताव भी रखा, जिसे विपक्षी दलों के हंगामे के बीच सदन ने मंजूरी दे दी। लोकसभा में जारी गतिरोध को खत्म करने के लिए स्पीकर ओम बिरला ने सदन के फ्लोर लीडर्स की मीटिंग भी बुलाई।
लगातार कोशिश करी जा रही है कि गतिरोध को खत्म किया जाए, शांति से जितनी भी चर्चाएं हैं, जितनी भी बैठकें होनी है, वो सभी करके इस सदन को सफल बनाने की कोशिश की जाए। लेकिन हर बार ऐसा देखने को मिलता है कि वो चाहे लोकसभा हो या राज्यसभा हो, दोनों में हंगामा देखने को मिलता है। विपक्ष सिर्फ हंगामा करता है, अपने ही मुद्दे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन जिसपे बात हो रही होती है उस पे बात नहीं करता है। और इसी खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन कुमार जुड़ चुके हैं। तो नितिन, जिस तरह से लगातार हंगामा देखने को मिलता है लोकसभा में, राज्यसभा में, क्या कहेंगे इस पे? क्या ये शोभनीय है?
अगस्त के बाद WinterSession यानी शीतकालीन सत्र ये जो दिसंबर में और नवंबर में हो रहा है, इसके लिए सरकार ने पहले तैयारियाँ की थी और लगभग सभी विपक्षी दलों को बैठा कर कर चर्चा विचार विमर्श किया गया था कि कौन-कौन से वो प्रमुख बिंदु हैं, कौन-कौन से वो प्रमुख अध्यादेश हैं जिन पर चर्चा करनी है, जिन पर मुहर लगानी है। उसी को देखते हुए कल से इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन कल पहले दिन ही कृषि कानून को निरस्त यानी कृषि कानून को वापस लेने के लिए सरकार ने बिल पेश करना था और सरकार ने बिल पेश करके उसको पहले लोकसभा और राज्यसभा में पास करवा लिया। लेकिन इस बीच जैसा कि कल देखा गया कि जो विपक्षी दल के जितने भी प्रमुख नेता थे, प्रमुख सांसद थे, उन्होंने राज्यसभा और लोकसभा दोनों ही जगहों पर आ, सरकार के विरोध में अपना विरोध जताया और उस, इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि सरकार किसी भी मुद्दे पर चर्चा करना नहीं चाहती है।
जी।
सरकार नहीं चाहती है क्योंकि बहुत ही अहम विषय था कृषि कानून को लेकर। पहले जब इसे लागू किया गया, जब इसे कानून बनाया गया था, उस दौरान भी विपक्षियों से विचार विमर्श नहीं किया गया था, इसके लाभ फायदे इसके नुकसान नहीं जाने गए थे। और उसके बाद जब इस कानून को वापस लिया जा रहा है, इस कानून पर रोक लगाई जा रही है, उसका अध्यादेश पास हो रहा है, उस दौरान भी विपक्षियों से पूछताछ नहीं की गई है, किसी प्रकार से कोई चर्चा नहीं की गई है।
जी।
उसी दौरान अगर हम आपको बताएं शिखा, तो करीब 12 सांसदों को, क्योंकि 11 अगस्त की घटना जब सत्र चल रहा था, मानसून सत्र, उस दौरान कुछ 12 सांसद ऐसे थे जिन्होंने कुछ व्यवहार जो सही उनका नहीं था सत्र के दौरान जो मानसून सत्र हुआ था, और इसके लिए 20 सांसदों को निलंबित या फिर 20 सांसदों को सत्र से निलंबित करने के लिए सरकार की तरफ से एप्लीकेशन फाइल की गई थी और उस पर सुनवाई हुई थी।
बिल्कुल।
उसके बाद कल पहले दिन का जो सत्र हुआ है उसके बाद 12 सांसदों को, जिसमें कांग्रेस, टीएमसी, कई सारे जो प्रमुख पार्टियों के 12 सांसद हैं, उनको निलंबित कर दिया गया है इस पूरे शीतकालीन सत्र को लेकर। तो आज जब दूसरे दिन की सुनवाई हुई है तो इस दूसरे दिन की सुनवाई में पहले इन 12 सांसदों और इसके साथ इनके राजनीतिक दल और इसके अलावा कई अहम मुद्दों को लेकर इन लोगों ने एक साथ बैठक करी थी और उसमें बैठकों में ये साफ तौर पर यह विचार विमर्श किया गया था कि हम महंगाई पर बात करना चाह रहे थे, हम बिजली का जो अध्यादेश लाया जा रहा है सरकार की तरफ से उस पर बात करने, करने वाले थे, एमएसपी को लेकर बात करने वाले थे और इन्हीं चीजों से डर के आ, सरकार ने हमें निलंबित कर दिया है इस पूरे सत्र से।
जी। जी।
तो कुल मिलाकर इस बार का जो ये WinterSession है ये पूरा हंगामेदार बीत रहा है।
जी नितिन, तो क्या इससे ये भी समझा जाए कि जिस तरह से 12 सांसदों को जिस तरह से सस्पेंड किया है, तो क्या ये सबक देना चाहते हैं कि जिस तरह से आप अशोभनीय व्यवहार करते हैं उसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और शांतिपूर्ण ढंग से कार्रवाई को पूरा किया जाना चाहिए?
देखिए, ये जो कार्रवाई के दौरान जो हंगामा होता है ये आज से नहीं हो रहा है, ये परंपरा चली आई है सदन में। इस तरह से पहले भी होता रहा है, जब कुर्सियां तक फेंकी गई हैं आपस में, जो माननीय रहे हैं वो अब आपस में लड़ भी गए हैं, कई बार ऐसा देखा गया है। तो ये जो परंपरा है ये लंबे समय से चली आ रही है शिखा।
जी
लेकिन जिस तरह से कृषि कानून को लेकर सरकार जब इस बिल को, इस कानून को वापस ले रही है, तो विपक्षियों का ये कहना था कि सरकार को एक बार चर्चा करनी चाहिए, चाहिए थी, विपक्षियों से पूछना चाहिए था। जब इस कानून को लागू किया गया, जब इसे कानून बनाया गया, अध्यादेश बनाया गया, तब भी किसी से कोई चर्चा नहीं की गई थी। विपक्षियों में ये नहीं पूछा गया कि इसके फायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या है, और अभी भी नहीं पूछा गया। तो ये जो कसर थी ये कहीं ना कहीं विपक्षियों की रह गई और इसी वजह से उन्होंने इस तरह का हंगामा किया था।
बिल्कुल जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए इस खबर पे और तमाम जानकारी के लिए। और जिस तरह से हंगामा किया जा रहा है, ये सीधे तौर पर बताया जा रहा है कि कितनी जब सदन की कार्रवाई होती है तो देश ही नहीं दुनिया की नजरें होती हैं और ऐसी जो तस्वीरें सामने आती हैं वो बताती हैं कि किस तरह का व्यवहार किया जा रहा है और ये बहुत गलत संदेश भी देता है, जिसको लेके ये सख्त निर्णय लेना काफी जरूरी था ताकि दोबारा ऐसा कदम ना उठाया जाए। रुक करते अपनी अगली खबर की तरफ। उत्तर प्रदेश में अगले साल की शुरुआत में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी तैयारियां तेज कर दी है। इसके मद्देनजर BJP पूरे प्रदेश में बड़ी यात्राएं निकालेगी। जन जानकारी के मुताबिक 7 दिसंबर से पार्टी की पहली यात्रा निकाली जाएगी। इन छह यात्राओं के जरिए पार्टी अवध, काशी, गोरखपुर, बृज, पश्चिमी यूपी और बुंदेलखंड क्षेत्र को कवर करेगी। BJP अपनी इस यात्रा के जरिए मौजूदा सरकार की ओर चलाई गई योजनाओं के बारे में सबको जानकारी देने के साथ अपने कार्यकर्ताओं में जोश भी भरेगी। यूपी BJP के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने मीडिया को बताया कि भारतीय जनता पार्टी 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए प्रदेश स्तर पर छह यात्राएं लेकर यूपी की जनता के बीच जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने दावा किया कि छह कार्यकर्ताओं के दम पर और जनता के आशीर्वाद से भाजपा 300 प्लस सीटों के साथ एक बार फिर सरकार बनाने जा रही है। सरकार बनाने का दावा कर रही है BJP और अपने कामों को जनता के बीच ले जाना चाहती है। ऐसी खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन कुमार जुड़े हुए हैं। नितिन, जिस तरह से BJP छह यात्राएं करने वाली है तो क्या संदेश जाएगा जनता के बीच?
BJP जानती है कि उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव कितना अहम है और बीते जो दो विधानसभा का चुनाव उत्तर प्रदेश में हुआ था 2017 में, उस दौरान BJP ने 325 सीट जीती थी। तो BJP जानती है कि अगर इस बार हमारी सीटें कम होती हैं या फिर हम सत्ता में नहीं आते हैं तो ये हमारे आने वाले दिन के राजनीतिक करियर का उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं काफ़ी कुछ नुकसान दृश्य जो है वो दिखा देगा। तो ऐसे में BJP जानती है कि हमारी जो प्रमुख योजनाएँ हैं, जो हमने जनता के लिए काम किया है, जो आखिरी व्यक्ति तक योजना पहुंचाने का प्रयास किया गया है, इसको अब गांव-गांव तक, जिले-जिले जाकर पहुंचाया जाए और ये यात्रा उसी का ही एक नजरिया होगा।
जी।
शिखा, दूसरी चीज पूर्वांचल के लिए कहा जा रहा था कि इस बार पूर्वांचल उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने काफी मजबूत कर लिया है, क्योंकि पूर्वांचल के कई सारे जो बड़े नेता रहे हैं वो समाजवादी पार्टी में बीते दिनों शामिल हुए हैं।
जी।
लेकिन आज जिस तरह से देखा गया कि कई सारे बड़े नेता पूर्वांचल के BJP में शामिल हुए हैं, तो कहीं ना कहीं BJP जानती है कि कैसे जहर से जहर को मारना है और कैसे इस पूरी लड़ाई को लड़ना है। BJP जान रही है कि अगर अखिलेश यादव ने खुद को पूर्वांचल में मजबूत कर लिया है तो हम भी अब पूर्वांचल में खुद को मजबूत कैसे करेंगे। और इसी को देखते हुए आज एक बड़ी ज्वाइनिंग उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनऊ BJP कार्यालय में हुई है, जहां पर पूर्वांचल के कई सारे जो बड़े नेता, पूर्व विधायक जो रहे हैं, वो सब पार्टी में शामिल हुए हैं BJP में। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, इसके अलावा कई सारे और बड़े नेता उत्तर प्रदेश के BJP के वो सारे यहाँ पर मौजूद थे।
जी।
और पूर्व विधायक जगपाल सिंह BJP में शामिल हुए हैं, चार बार के विधायक रहे हैं जगपाल सिंह।
जी।
इसके अलावा छट्टू प्रसाद हैं, अमरेश सिंह हैं, ये सारे जो बड़े नेता हैं, राणा दिनेश प्रताप सिंह हैं, ये सारे जो बड़े नेता हैं ये सब BJP में आज शामिल हुए हैं। तो ऐसे में BJP जानती है कि पूर्वांचल को कैसे मजबूत करना है और इसके अलावा जनता तक अपनी ये जो योजनाएं सरकार की तरफ से चलाई गई हैं, इन योजनाओं को कैसे जनता के बीच जाकर बताना है कि कितना उसका पॉजिटिव रिस्पांस जनता को मिला है, कितना लोगों को आवास दिया गया है, शौचालय दिया गया है, या फिर अन्य जो विकास की योजनाएं सरकार की तरफ से चलाई जा रही हैं उसका जनता को कितना लाभ पहुंचा है।
जी।
इसी को देखते हुए ये सारी जो अब ये जो गांव-गांव जाने का जो सिलसिला है BJP का वो शुरू होएगा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन जुड़े थे। तो सीधे तौर पर अवध, काशी, गोरखपुर, बृज, पश्चिम यूपी और बुंदेलखंड क्षेत्र को कवर करना चाहती है BJP, जिसके लिए छह यात्राएं निकाली जाएँगी BJP की तरफ से और ऐसा दम भरा जा रहा है कि 300 से ज्यादा सीटें जीत पाएँगे। रुक करते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। कोरोना के नए वेरिएंट Omicron को लेकर देश और दुनिया में दहशत का माहौल है। वहीं इसे लेकर केंद्र और तमाम राज्य सरकारें अलर्ट हो गई हैं। इस बीच उत्तर प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने इसको लेकर सभी जिलों को आवश्यक तैयारी करने के दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं, जिसमें जरूरी प्रोटोकॉल सख्ती से फॉलो करवाने के ऑर्डर दिए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों में कहा गया है कि जहां कोरोना का नया वेरिएंट Omicron पाया गया है, जैसे अफ्रीका से आने वाले कोविड 19 मरीजों को एक अलग आइसोलेशन फैसिलिटी में आइसोलेट किया जाएगा और साथ ही साथ निर्धारित प्रोटोकॉल के हिसाब से उनका इलाज और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जाएगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आला अधिकारियों को सतर्कता से काम करने के निर्देश भी दिए हैं। उत्तर प्रदेश में इस नए वेरिएंट को लेकर लखनऊ समेत सभी जिलों में विदेश से आने वाले की बारीकी से जांच के भी निर्देश दिए गए हैं। आपको बता दें कि मथुरा में कोरोना के चार नए मरीज मिलने से भी हड़कंप मच गया है। जनपद में अभी तक महिला समेत आठ कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। साथ ही वृंदावन में लगातार लोग कोरोना पॉजिटिव मिल रहे हैं। बता दें कि वृंदावन में सात विदेशी महिलाएं, एक पुरुष कोरोना पॉजिटिव मिल चुके हैं, जिसके बाद आश्रम को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया है। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, जिस तरह से लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं और जो ये नया वेरिएंट है इसको लेकर भी खतरा बढ़ गया है, तो हम ये मान सकते हैं कि जो विदेशी नागरिक हमारे भारत आए हैं वो क्या नए वेरिएंट को लेकर आए हैं?
जब पिछली बार कोरोना की जब पहली लहर आई थी, कोरोना फैला था, तब भी इटली से कुछ आए कुछ परिवार थे जो कि मथुरा में रुके हुए थे और आगरा में गए थे और आगरा में उनकी पुष्टि हुई थी कि उनको कोरोना है। उसके बाद माना जाता है उसके बाद लगातार उत्तर प्रदेश क्या पूरे भारत में मामले बढ़े थे। तो जिस तरह से विदेशी आते हैं और उनकी कोई ट्रेसिंग नहीं हो रही थी, कोई ट्रैकिंग नहीं हो रही थी, और अभी हाल में ही जिस तरह से डब्ल्यू एच ने जो V one one five two nine जो वेरिएंट है कोरोना का, उसको Omicron का नाम दिया है, उसको लेके जागरूकता भी जारी कर दी है कि ये बहुत खतरनाक है और उसमें लगातार म्यूटेशन हो रहा है, लगातार बदलाव हो रहा है, इसकी पहचान नहीं की जा पा रही है।
जी।
इसको लेके लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। चाहे अगर भारत सरकार की बात हो तो लगातार समीक्षा बैठक भी हो रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इसको लेकर आगाह कर चुके हैं। और अगर बैठक की बात करें तो कल भी एक बैठक हुई थी जिसको केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने दिल्ली में आयोजित की थी। आज भी केंद्रीय राष्ट्र सचिव जो राजेश भूषण है उनके द्वारा समस्त राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के जो स्वास्थ्य के लोग हैं, अधिकारी, उनको लेकर बैठक की गई थी और उनको बताया गया था किस तरह से इस पर काम करना है और इसको फैलने बढ़ने से रोकना है। हालांकि राजनीति भी हुई है और तमाम चीज़ें हैं। अगर दिल्ली के मंत्री, मुख्यमंत्री केजरीवाल की बात करें तो उन्होंने कहा था कि भारत सरकार सबसे पहले जो बाहर इंटरनेशनल फ्लाइट आ रही है उस पर रोक लगाएं, कि पिछली बार भी फ्लाइट में रोक ना लगाने की देरी से कोरोना फैला था।
जी।
तो मुख्यमंत्री जो केजरीवाल है उन्होंने दिल्ली सरकार से मांग की है, केंद्र सरकार से मांग की है कि सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट पर रोक लगाई जाए।
बिल्कुल।
अगर, अगर उत्तर प्रदेश की बात करूं तो उत्तर प्रदेश में जो अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद वो लगातार एडवाइजरी जारी कर रहे हैं। और इसके अगर राजधानी की बात करें तो जिलाधिकारी अभिषेक प्रकाश ने पहले से ही इंटरनेशनल रिपोर्ट पे कह दिया है कि जो भी यात्री बाहर से आएंगे या विदेश से आएंगे उनकी प्रॉपर चेकअप होगा और उनका पूरा R T P C R test होगा और अगर उनके अंदर कोई संक्रमण की पुष्टि मिलती है तो उनको क्वारंटाइन कर दिया जाएगा और, और उनको परिजनों को जब ही मिलने दिया जाएगा जब उनका क्वारंटाइन पीरियड पूरा हो जाएगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री द्वारा भी अस्सी हजार निगरानी समितियां बनाई गई हैं जो लगातार काम करेंगी और जो ट्रिपल टी वाला जो उनका फॉर्मूला है कि tracking, tracing, tracking and treatment, इस पर काम करेंगे और इसको कोरोना को फैलने से पहले रोकने का प्रयास सरकार द्वारा किया जाएगा।
जी। जी, स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करने के लिए सरकार और क्या कुछ कदम उठा रही है?
देखिए, मैं आपको बता दूं, जैसा कि आपको बताया है कि जो अभी हाल में ही सुनने में आया है कि दस पंद्रह दिन के अंदर दस आयुष अस्पताल भी खोले जाने वाले हैं जो कि पचास पचास बेड के रहेंगे। इसके अलावा जो वेंटिलेशन की प्रॉपर व्यवस्था के लिए, ऑक्सीजन के लिए पहले ही कई हर जिले में ऑक्सीजन सेंटर बनाया जा रहा है, जो ऑक्सीजन प्लांट लगाया जा रहा है उसमें लगभग लगभग बावन की लगभग पूरे हो चुके हैं और कुछ अभी उन पर काम कर चल, चल रहा है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री द्वारा लगातार एडवाइजरी जारी की जा रही है। अपर मुख्य सचिव जो स्वास्थ्य है अमित मोहन प्रसाद, उनके द्वारा भी एक एडवाइजरी सारे जिले के सीएमओ को जारी कर दी गई है कि जो भी यात्री विदेश से आएगा उसको प्रॉपर उसका उसको डिटेल रखी जाएगी और जो इंटीग्रेटेड कोविड कमांड सेंटर है वो लगातार उनका ब्यौरा रखेगा, उनसे बातचीत रखेगा कि क्या स्थिति है।
जी।
अगर उनमें R T P C R test में उनकी संक्रमण की पुष्टि नहीं होती है तब भी उनसे जानकारी लगातार एकत्रित की जाएगी कि अगर उन अगर संक्रमण होता है तो उनको क्वारंटाइन करने की व्यवस्था सरकार द्वारा की जाएगी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। तो लगातार कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार सतर्क है और सिर्फ यूपी की ही नहीं पूरे देश की सरकार सतर्क है। प्रधानमंत्री ने भी इस पे बैठक करने की बात कही और साथ ही सभी सरकारें अपने अपने राज्यों को सतर्क कर रही हैं, सख्त दिशा निर्देश भी दे रही है और जनता से भी अपील कर रही है कि वो मास्क लगा के रहे। अगली खबर की तरफ रुख करते हैं। आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी बसपा सुप्रीमो मायावती ने मंगलवार को एक बार फिर साफ कर दिया कि उनकी पार्टी सभी 403 विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी उतारेगी। उन्होंने गठबंधन के सवाल पर यह बात कही। मायावती ने कहा कि दो सौ सा-, 2007 की तरह ही इस बार भी अगर उन्हें सत्ता मिलती है तो वो सभी वर्गों का ध्यान रखेंगी। मायावती ने इस दौरान प्रदेश और केंद्र सरकार की निशाना साधा और उन्होंने कहा कि दलितों, आदिवासियों और पिछड़ों को आरक्षण बाबा साहेब की देन है, लेकिन यूपी में आरक्षण को प्रभावहीन करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार भी जातिगत जनगणना भी नहीं करवा रहा है। तो जातिगत जनगणना की बात कही है, साथ ही ये भी कहा कि सभी जितने भी दलित है, आदिवासी है, पिछड़े वर्ग है, सभी वर्गों का ध्यान देंगे अगर उनकी सरकार बनती है तो। इस खबर पे भी हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव जुड़े हुए हैं। तो गौरव, जिस तरह से मायावती ने इस बात का खुलासा कर दिया है कि 403 सीटों पर खुद ही चुनाव लड़ेगी बसपा, कोई गठबंधन नहीं करेगी, अपने प्रत्याशी उतारेगी, क्या कहेंगे इस पे?
देखिए शिखा, मैं आपको बताऊं कि जिस तरह से जब चुनाव की सुगबुगाहट शुरू हुई थी तो बहुजन समाज पार्टी द्वारा पहले से ही सबसे पहले अगर प्रदेश की बात करें तो प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन शुरू कराए गए थे, जिनको जिनका नेतृत्व उनके राष्ट्रीय महासचिव सतीश मिश्रा की अगुवाई में किया गया था और लगभग प्रदेश के सत्तर जिलों में उनके द्वारा सम्मेलन आयोजित किए गए थे। तो माना जा रहा था कि जो प्रबुद्ध वर्ग है, जो बसपा का एक पारंपरिक वोट बैंक रहा है दलित वर्ग के अलावा, उस पर मायावती दोबारा उस पर ध्यान देंगी, क्योंकि दलित और ब्राह्मण गठबंधन के दम पर ही वो दो हज़ार सात में सत्ता पर काबिज हुई थी। तो माना जाता है कि दलित और ब्राह्मण जो उनका समुदाय है, जिसमें उनकी पकड़ है, उस उस वर्ग को दोबारा लुभाने के लिए उन्होंने सम्मेलन किए थे और लगातार उनका प्रयास चल रहा था कि दलित और ब्राह्मण वर्ग है जिनकी पुराना वोट बैंक रहा है उसको पूरी तरह से अपने समर्थन में लाया जाए।
जी।
पर इसके अलावा मायावती का अपना एक कहना ये भी है, जो उनकी जो प्रदेश की छियासी सुरक्षित सीटें हैं तो वहाँ पर वो दलित ब्राह्मण के अलावा जाट और मुस्लिम वर्ग को भी वो मौका देंगी और उनके प्रत्याशी को उतारेंगे, क्योंकि उनका कहना यह है कि जाट और मुस्लिम वर्ग ऐसा वर्ग है जिसका अब तक सरकार में उत्पीड़न किया जा रहा है, फर्जी मुकदमे कराया जा रहा है और सरकार द्वारा इस वर्ग को अब तक विकास की धारा में आने से वंचित किया जा रहा है, जिसको देखते हुए अब जाट और मुस्लिम वर्ग की तरफ भी मायावती का ध्यान जा रहा है। उनका कहना है कि हम जाट और मुस्लिम वर्ग को विशेष उसमें प्राथमिकता पर रखेंगे, क्योंकि इस वर्ग को जिस तरह से सरकार द्वारा उत्पीड़न किया गया, सौतेलेपन का व्यवहार किया गया, इसलिए इस वर्ग पर हमारी विशेष नजर रहेगी और आगामी चुनाव को देखते हुए इस वर्ग को हम प्राथमिकता पर नजर रखते नजर आएंगे।
जी जी गौरव, जिस तरह से सपा हर पार्टी के साथ गठबंधन कर रही है लेकिन बसपा के साथ नहीं कर रही है, इधर बसपा ने भी ऐलान कर दिया गठबंधन नहीं करेंगे, आखिर इन दोनों का गठबंधन क्यों नहीं?
देखिए, पुराने अनुभव ऐसे रहे कि उससे तो दोनों ही पार्टी को नुकसान हुआ। हालांकि अगर जो ज़्यादा नुकसान की बात करें तो ज़्यादा नुकसान समाजवादी पार्टी को रहा था, बसपा तब भी कुछ फायदे में रही थी। तो माना जा सकता है कि इस तरह की जो गठबंधन है उससे आपके बसपा सुप्रीमो मायावती इस बार नजरअंदाज करेंगी, इस बार गठबंधन नहीं करेंगी।
जी
उन्होंने साफ भी कर दिया। हालांकि गठबंधन के लिए ओवैसी और चंद्रशेखर द्वारा जो भीम आर्मी के प्रमुख हैं उनके द्वारा ये पेशकश की गई थी, पर उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा था कि बहुजन समाज पार्टी इस बार बिल्कुल स्वतंत्र रूप से प्रदेश की सभी चार सौ तीन सीटों पर चुनाव लड़ेगी और अगर सत्ता ने, जनता ने उनको मौका दिया तो निश्चित ही जनता के उस वर्ग के लिए जो अब तक विकास की मुख्य धारा में नहीं आ पाया है या वंचित है, उसके लिए काम करती नजर आएंगी।
जी जी गौरव, जिस तरह से सभी पार्टियां अपनी पूरी तैयारी में है, रैलियां कर रही हैं, जनसभा को संबोधित कर रही है, लेकिन मायावती अभी भी कहीं दूर नजर आ रही हैं, बहुत दूरी बनाए हुए जनता से, क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि उनके द्वारा लगातार बैठक चल रही है। जो अगर हम बसपा की बात करें तो बसपा का शुरू से देखा जाता है प्रदेश में, आपको बता दें तो लगातार बहुत ज़्यादा सक्रिय नहीं रहती है, पर उनकी एक जो कोर ग्रुप होता है उनका, वो लगातार काम करता रहता है।
जी
बूथ स्तर पर उनका लगातार काम होता है, उनके कोऑर्डिनेटर हैं और तमाम लोग उनकी बैठक, पदाधिकारियों की बैठक भी लगातार चलती रहती है। बड़े बड़ी गुप्त रूप से उनकी बैठकें होती है, बहुत ज़्यादा हाई हल्ला नहीं रहता है अन्य पार्टियों की तरह। और अगर मैं उनके काम की बात करूँ तो मैंने आपको बताया कि सबसे पहले प्रदेश में जो सम्मान, जो प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन हुए थे वो बहुजन समाज पार्टी द्वारा ही आयोजित कराए गए थे। उसके बाद अन्य पार्टी द्वारा सामाजिक सम्मेलन आयोजित कराया गया। तो जो काम किए हैं, सम्मेलन भी हुए हैं और हाँ, कोई यात्रा जरूर नहीं निकली है, पर उनके द्वारा लगातार बैठक ली जा रही है और बूथ स्तर पर उनकी उनकी पार्टी द्वारा अपने वोटरों को लुभाने का जो प्रयास है, उनको अपने पाले में करने का प्रयास लगातार किया जा रहा है।
जी गौरव, जिस तरह से देखा जा रहा है कि यूपी में BJP और सपा की कांटे की टक्कर है, तो बसपा कहां दिखाई दे रही है? क्या पिछड़ा और जितने भी पिछड़े वर्ग हैं उनका सहयोग मिलेगा? क्या अच्छी खासी सीट पा पाएंगी बीएसपी?
देखिए, बसपा का शुरू से रिकॉर्ड रहा है, बसपा बड़ी गुपचुप चाल चलती है। पहले भी बसपा का हमने देखा है कि बिल्कुल शांत मुद्रा में रहती है, पता नहीं चलता है, वो अचानक सत्ता में आ जाती है। दो हज़ार सात में भी ऐसा ही हुआ था। तो माना जा सकता है बसपा को अब कमतर नहीं आ सकती, क्योंकि बड़ा वोट बैंक के साथ है, दलित वोट बैंक के साथ है, जो कि बयालीस परसेंट के लगभग है उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा ब्राह्मण वर्ग को भी वो साधने प्रयास कर रहे हैं और आज उन्होंने पीसी के माध्यम से जाट और मुस्लिम वर्ग पर भी कहा है कि इस वर्ग को हम अपना साथ देंगे, क्योंकि ये वर्ग अब तक समाज से वंचित है और भाजपा द्वारा इसके द्वारा इस वर्ग के साथ सौतेलापन किया जा रहा है।
जी
तो माना सकता है जो पश्चिम के क्षेत्र में जो नाराजगी भी है जाट बहुल्य क्षेत्रों में, उस नाराजगी का भी लाभ मुख्य जो आपकी सपा सुप्रीमो, बसपा सुप्रीमो मायावती उठाना चाहेंगी। उनका कहना है कि जिस तरह से आज स्थिति है तो जो पूरा वोट बैंक की अगर स्थिति मान, मानी जाए तो हम इनको कमतर नहीं आ सकते, क्योंकि बहुत बड़ा वोट बैंक उनके साथ में है और हो सकता है दो हज़ार सात की तरह इस बार भी कुछ चमत्कार दिखाए और पूर्ण रूप से सत्ता में आए।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। तो मायावती 403 सीटों पर खुद अकेले लड़ने वाली हैं, कोई गठबंधन नहीं करेंगे, इस बात का खुलासा उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दिया है। और दूसरी बात यह भी कही कि हम सभी वर्गों का ध्यान रखेंगे। फिलहाल चार बजे की चार बड़ी खबरों में इतना ही। कल फिर मिलेंगे नई बड़ी ताजा खबरों के साथ, तब तक देखते रहिए Prime Tv.